लेकिन जब बढ़वारा हो रहा था तो उस टाइम पे जिन्ना से एक ऐसी गलती हुई और यही बहुत बड़ा रीजन था जिसकी वएसे जिन्ना और नहरूजी दोनों इंडिया ब्रैंड के लिए लड़ रहे थे लेकिन इसमें एक इंडरस्टिंग बात यह है कि इस पेटिशन को बीजेपी गवर्मेंट ने उस टाइम पे अपोस किया था डॉक्टर भीम राओं बेटगर जी ने सबको वहीं पे रोग दिया इनफेक्ट हमारे कॉंस्टिट्यूशन का जो हिंदी वर्जन है उसमें लिखा है भारत अर्थाद इंडिया देकि आज भी हम मेंसे कोई लोग समझते हैं कि इंडिया जो नाम है ये ब्रिटिशर्स ने दिया है जो की गलत है लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी यह है कि इंडिया और भारत दोनों नामों में से एक्शिल नाम कौन सा यूज होना चाहिए लीगल स्टेटिस क्या है इन दोनों का जब ये दोनों नाम रखे जा रहे थे तो उस पर्टिकलर टाइम पे पार्लेमेंट के अंदर क्या क्या डिसकेशन हुए और क्यों सिर्फ यही दोनों नाम रखे गए जिन्ना को क्यों बुरा लग रहा था जब हमने इंडिया नाम यूज किया ऐसा क्या फाइदा हो रहा था उस टाइम पे इंडिया नाम रखने से जो जिन्ना और नहरूजी दोनों इसके पीछे पढ़ हुए थे और यह जो इंडिया वर्स भारत का करंट इशू चल रहा है वो है क्या यह सब आज आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ जाएगा कि हम जिस देश में रहते हैं उसका नाम रखने के पीछे असली वजा क्या है और यह नाम आए कहां से भारत भारत इंडिया वर्स भारत के आपको लेकर मल्टिपल स्टोरी यह नेकिन एक स्टोरी जो है उसको सबसे आथेंटिक माना जा सकता है क्योंकि उसका आज की डेट में भी रिटर्ण प्रूफ है रिग वेद के मंडल 7 और मंडल 10 में, अभी बताऊंगा मैं आपको आगे, तो थोड़ा सा वैदी केज में जाना पड़ेगा हमें, देखें ये है सिंदु नदी जो तिबबस से निकलके पाकिस्तान वाले एरिया से होते हुए, अरब सी में गिरती है, फिर ये यहां से जेलम नदी निकलती है, फिर यहां से चेनाब नदी निकलती है, और ये दोनों आपस में मिल जाती है, और फिर ये निकलती है यहां से रावी नदी, और ये जो आप देख रहे हैं, यहां से निकलती है, वो यहां से निकलती है, यह पांचों मिलके सिंदु नदी में मिल जाती है और यह साइट से यहां से आती है सरस्वती नदी, तो यह टोटल मिलके साथ नदिया है, अब यहां पे हर्याना और पंजाब के पास में एक एरिया था, और इस एरिया को सब्त सिंदु कहा जाता था, यह जो सब्त सिंदु का रीजन है, इसको लेके अलग-अलग थेयोरी है, तो एक्शुल एरिया कौन सा है, इसको लेके हर जगा पे आपको conflict मिलेगा, इसलिए roughly आपको मैं दिखा रहा हूँ, अब क्यूंकि यहां पे साथ नदिया है और सिंदु को में नदि माना गया, तो इस एरिया को सब्त सिंदु कहा जाने लगा, और सब्त सिंदु जो एरिया दोनों के नाम निकलते हैं, अभी आगे बताऊंगा आपको, अब इसके बाद होता क्या है, कि around 14th century का time था, और इस भारता ट्राइब के ओपर, West की तरफ से, पुरू ट्राइब थी है, उसने 9 और ट्राइब के साथ मिलके, यानि कि टोटल 10 ट्राइब एक साथ मिलके, इन्ह हुआ क्या इसमें कि, इस लडाई में सब्त सिंदू किंग्डम के जो भारता थे, उन्होंने इन 10 ट्राइब को एक साथ हरा दिया, और इनको हराने के कुछ दिन बाद, East के एरिया में, अजस, सिग्रूस और यक्षूस को भी हरा दिया, तो इस तरीके से काफी एरिया आ गय किया जाता था, उस रिच्वल में ये था कि, जो राजा जीच जाता था, वो एक यग्य करवाता था, आश्वमेधा यग्य, जिसमें एक यग्य करवा के, एक वाइड घोड़ा छोड़ दिया जाता था, उस घोड़े के साथ काफी सिपाही भी रहते थे, जिस जिस एरिया म के जो राजा थे उन्होंने यह यग्य करवाया और ऐसा करके सब्त सिंदू किंग्डम बहुत ही तेजी से फैलने लगा उस टाइम पर होता क्या था कि जो भी राजा जीतता था वो हारी हुई जो ट्राइब रहती थी उनके उपर अपना ट्रेडिशन अपनी सोच अपने ट्राइब भी थी उन सब के जो पढ़े लिखे लोग थे जो नॉलिजेबल लोग थे उनकी नॉलेज पूजा करने का तरीका इन सारी चीजों को जोड़के खटा किया और वेदास बनाए अब क्योंकि अपने ट्रेडिशन किसरी को नहीं छोड़ना था और अपने देवी द इसके लोग तो उपने आपको भारितिया मानते थे, लेकिन जैयोग्राफिकल लोकेशन यह थी, उसको सब्त सुनधू कहा जाता था तो बाहर के लोग थे, वो सिन्धू नदी जो लोग रहते थे उनको बत वाहना 10 आ। अब इसके बाद होता क्या है कि जो पर्सीन थे उनक चलके जो हप्त हिंदू है ये शौर्ट में हिंदू नाम से ज़्यादा फेमस होने लगा और इसी हिंदू से कई लोगों ने हिंदूस्तान भी बोला अब इसके कुछ टाइम बाद यह जो वर्ड है हिंदू ग्रीक ने इसको यूस किया अब ग्रीक के साथ दिखकत यह थी कि वो एच बोल ही नहीं पाते थे और उनके अलफाबेट्स में प्रॉपर यू तक नहीं था इसलिए हिंदू जो नाम था वो आगे चलके बोला जाने लगा इंडूस और फिर इसी इंडूस की जो आगे चलके लैटिन फॉर्म बनी वो इंडिया बनी तो सब्त सिंदू, पर् इसी बाहरवारे नहीं दिया था, बलकि मिस्प्रोनसियेशन की वज़े से हुआ था, और इसको ब्रिटिचर्स ने भी नहीं दिया था, ब्रिटिचर्स ने भारत की जगह इंडिया वर्ड यूस किया था, लेकिन उन्होंने ये नाम दिया नहीं था खुछ से, इसमें एक स् सिंगल रूल के अंदर कंबाइन करने का काम किया था, तो इतनी बड़ी जमीन इन्होंने अक्वाइर की थी, इसको भारत वर्षा भी कहा जाता था, मतलब कि राजा भरत की जो जमीन थी, उसको as a single entity represent किया गया, तो ये जो कहानी है ये भी इसका extended virgin मानी जाती है, इसके जब Britishers आये, तो British India बोला जाने लगा, अब Britishers के 200 साल राज करने के बाद, टाइम आता है बटवारे का, और इस टाइम पे British India जो नाम था, वो पूरे वर्ड में famous हो चुका था, लेकि जब बटवारा हो रहा था, तो उस टाइम पे जिन्ना से एक ऐसी गलती हुई, और उस इंडिया नाम कहीं भी mention नहीं था, और जिन्ना ये सोच रहे थे कि नहरू कभी भी इंडिया अपने देश का नाम नहीं रखेंगे, एक तरफ पाकिस्तान होगा और दूसी तरफ हिंदुस्तान होगा, इस assumption की वज़ए से शुरू में कोई भी बहस नहीं हुई, लेकिन नहर इंडिया नाम ले लिया, और इसके बाद जिन्ना तुरंद माउंट बैटन को लेटर लिखते हैं कि बड़े अफसोस की बात है कि किसी mysterious reason की वज़ए से हिंदुस्तान ने इंडिया वर्ड को अडॉप्ट कर लिया, जो misleading है और ये confusion पैदा करेगा, ये चीज माउंट बैटन इंडिया नाम में ऐसा क्या था, जो जिन्ना और नहरुजी दोनों लेना चाते थे, देखिए इतने साल हो गए थे, इंडिया नाम की एक historical supremacy कायम हो गई थी, इंडिया एक brand बन चुका था, इंडिया सब कॉंटिनेंट की एक historical legacy बन चुकी थी इस नाम की, और नहरुजी का इ दो देश सेम टेंजेंट पे अलग हुएं, ऐसा बिलकुल नहीं लगना चाहिए कि पाकिस्तान एक बड़े देश इंडिया जिसकी इतनी पुरानी legacy है, उससे अलग होके बनाया, और इस नाम का एक advantage भी था, कि जहाँ जहाँ पे British India नाम और title यूज हुआ था, Indian Army से लेके UN तक वो सब इंडिया नाम से replace हो गया था, British India अब इंडिया बन चुका था, इस तरीके का message गया था, और जिन्ना ऐसा बिलकुल भी नहीं चाहते थे, इसको ऐसे समझ लीजे कि कोई brand है, KFC मान लेते हैं, उसका जो owner है, वो अपने एक बेटे को KFC देता है, अपने दूसरे ब इंडिया सिंदू है, यह पूरी की पूरी पाकिस्तान से होके गुजरती है, तो logically भी इस नाम पे पाकिस्तान का हकोना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और यही reason है कि पाकिस्तान आज की date में भी कह रहा है, कि अगर इंडिया भारत नाम change करवाएगा UN में, तो इंडिया नाम हम ले लेंगे, और यह जो सारी चीज मैंने आपको भी बताईए, यह सब आपको book एक है, इंडिया, a history by john key, इसमें सम्मिल जाएगा, और page 56 और 58 मेंसे जादा जादा चीज़ें उठाईएं मैंने, अब देखें नाम जो था, नहरू जी ने ले तो लिया था, लेकिन इस नाम को किस तरीके से यूज किया जाएगा, इस पे भी फैसला होना था, और इसके बाद डेट आती है, 17th of September 1949, और इस दिन Constitution के Article 1 में देश का नाम लिखा जाना था, तो उस दिन 17th of September 1949 को, डॉक्टर भीम राओ मेडगर जी ने Article 1 का final version, Constituent Assembly में पेश किया, जिसम भारत और इंडिया दोनों नाम थे, उन्होंने Article 1 के, Clause 1 के लिए Motion Move किया, जिसमें यह था कि, India, that is, भारत, shall be a union of state, Motion Move करने का मतलब है कि प्रस्ताव रखना, कि Article 1 जो है, उसमें यह लाइन होनी चाहिए कि, India, that is, भारत, और फिर उसके बाद उस पे बहस होती है, और सारे लोग अगर agree करते हैं, तो उस Article 1 में यह line add हो जाती है, तो देखे उस time की, Constituent Assembly Debates का हर document, discussion, हर word, जो जो बोला गया, और record को preserve करके रखा गया, ताकि आगे चलके अगर लोग किसी उसमें फसें, किसी दूइदा में फसें, तो यह सारे discussion जो हैं, उससे समझ सकें, कि क्या-क्य reason रहे होंगे, यह नाम रखने के पीछे, और यह पूरा document मैंने description में लगा दिया है, अगर आपको time मिले तो पढ़िएगा, बहुत ही लंबे discussion के बाद यह decide हुआ था, कि नाम क्या होना चाहिए, और इसको कैसे लखना चाहिए, कॉमा कहा होगा, इंडिया पहले आएगा, कि भारत के आएगा, यह सारा discussion उसमें है, तो debate होती है उसमें, और India that is भारत, यह वाला जो motion था, वो unanimously, यानि के बिना किसी opposition के पास हो गया, किसी ने भी इसके खिलाफ vote नहीं किया, और यह चीज, Constituent के Article 1 में add कर दी गई, लेकिन जो पूरा discussion हुआ था उस time पे, बहुत ही logical औ इंटरस्टिंग था, मैं थोड़ा सा short में आपको पता देता हूँ, तो जैसे discussion शुरू होता है, उसमें जनता party के HV कामत जी, इन्हों ने कहा कि जब एक बच्चा पैदा होता है, तो उसका नया नाम करण होता है, ऐसी हमारा नया देश बना है, तो हमारा जो देश है, इसक जो बाते आप कर रहे हैं, कहीं और इंटरस्टिंग लग सकती है, लेकिन अभी जो discussion चल रहा है, वो इंडिया और भारत पे चल रहा है, तो नाम इंडिया या भारत होगा, उस पे बात कीजिए, इसमें Congress के गुविंदास जी थे, उन्होंने का कि इंडिया that is भारत तो ठीक गलत है, बैस तो बहुत देर तक हुई, वोटिंग के टाइम पे लेकिन सबने इंडिया that is भारत इसके लिए agree कर गए और एक भी आदमी असा नहीं था, जिसने इसके against में वोटिंग की, और उस दिन के बाद से जाधातर ये हुआ कि हिंदी में अगर कुछ लिखना होता था तो भारत वर्ड यूज होता था, और जब इंग्लिश में कुछ लिखा जाना था, तो उसमें इंडिया वर्ड यूज हुआ, अगर आप पासपूर्ट देखो, कोई letter है प्रेजिडेंड का, या फिर इंडियन करेंसी देखोगे, जहां भी हिंदी लिखा हुआ है, वहां प कोई भी यूज किया जा सकता है, अब भारत और इंडिया का जो नाम है, इसको लेके 2016 तक कोई discussion नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन मार्च 2016 में एक PIL डली सुप्रीम कोड के अंदर की इंडिया का नाम बदल कर भारत कर दो, इस PIL को Chief Justice T.S. ठाकुर और Justice U.U. ल लोग अपनी मर्जी से ये तैक कर सकते हैं कि उनको भारत बोलना है या फिर इंडिया, लेकिन इसमें एक इंड्रस्टिंग बात ये है, कि इस Petition को BJP Government ने उस टाइम पर अपोस किया था, और Supreme Court को कहा था कि ऐसे कोई circumstances नहीं बदले हैं, कि हमको Constitution amend करके देश का नाम बदलने के बारे में सोचना पड़े, इसके बाद 2020 में फिर से Petition डाली गई, लेकिन इस बार क्या हुआ कि Supreme Court ने सुनने से ही मना कर दिया, तो वो बाद भी आई गई होगी, अब इसके तीन साल बाद, यानि के 2023, current situation में आते हैं, तो जून 2023 के बाद, आपको अल्रेडी पता ही होगा की 28 political parties, Patna, Bangalore, Mumbai में 3 meeting करती हैं, और एक alliance बनाती है, Indian National Developmental Inclusive Alliance, that is India, और इसका purpose यह था कि 2024 का जो election है, उसमें लोग मिलके लड़ेंगे, तो यह सारी चीज़े चलती रहती हैं, लेकिन 31 August 2023 को Parliament Minister जो है, वो एक tweet करते हैं, और उस tweet में लिखा था कि इस बार session of Parliament बुलाया जा रह है, और उसकी जो date होगी, वो 18th of September 2023 से 22nd of September 2023 तक रहेगी, अब देगे, जब तक कोई बड़ा मुद्दा ना हो, Parliament का जो special session है, ऐसे लाया नहीं जाता है, कुछी महीने में regular parliamentary session जो है, वो भी होने वाले थे, तो अचानक से इस tweet के बाद trend चलने लगे Twitter पे, मीडिया में हला होन होने लगा, discussion होने लगे, debate होने लगे, किसी ने गा की one nation, one election होगा, किसी ने UCC की बात की, और अलग-अलग guess करने लगे लोग, और जालतर लोग ये guess कर रहे थे, कि ये जो one nation, one election है, इसी की वज़ा से special session जो है, वो रखा गया है, अब 31 अगस्त को ये tweet आता है, और 9 से 10 September तक G20 होना था, तो जब G20 होता है, तो जितने भी इंडिया के नेता होते हैं, उनको President of India जो है, वो invitation भेजते हैं, अब क्योंकि invitation जो है, वो President भेज रहे हैं, तो उनका नाम भी उस invitation card में होता है, तो हमारे देश के जो President है, उन्होंने जो invitation letter भेजा था, वो out हो गया था, और उस special session है, इसमें देश का नाम ही change कर देंगे, और मोदी जी जब G20 में बैठे थे तो आप लोगो ने देखा होगा, कि उस table के उपर इंडिया की जगा भारत लिखा हुआ था, तो इस पे और हला होने लगा, अब इस पे opposition नहीं का, क्योंकि हमने अभी हाली फिलाल में इंडिया हो गई, कि देश का नाम इंडिया होना चाहिए, या फिर भारत होना चाहिए, इस पे दोनों तरफ से अलग अलग तरीके से डिबेट चुरू हो गई, कि article 1 में इंडिया भारत लिखा है, तो इसका मतलब दोनों नाम यूज हो सकते हैं, किसे ने कहा नहीं इंडिया यूज ह अलग अलग डिबेट चुरू होगे, तो देखिए, कॉंस्टिटूशन में इंडिया भारत है, अगर हिंदी वर्जन देखोगे, तो भारत अर्थात इंडिया, ये दोनों नाम इंटर्चेंज होके बड़े अराम से यूज हो सकते हैं, जिसका जो मन करें वो यूज कर सकता होगे, और अगर गवर्मेंट चाहे, तो बड़े अराम से ये चेंज हो सकता है, मतलब कि इंडिया पूरी तरीके से हटके, उसका नाम भारत हो सकता है, लेकि उसके लिए करना क्या क्या होगा, लेकि उसके लिए गवर्मेंट को आर्टिकल वान में अमेंड करना होगा, एक Special Majority Amendment, मान लो अगर कोई नया स्टेट बनाना है, या फिर किसी स्टेट की राजिसभा की सीट है, उनको बढ़ाना है, तो ये सब एक Simple Majority Amendment जो है, उससे हो जाता है, इसमें बस इतना चाहिए होता है, कि 50% Parliament का सपोर्ट चाहिए होता है, लेकिन Special Majority Amendment के केस में क्या होता है, यानि कि 66% Parliament के लोग सपोर्ट में होने चाहिए, तो अगर भारत नाम रखना है, तो ये दूसरा वाला Special Majority Amendment ये चलेगा, मतलब कि 66% Parliament सपोर्ट में होना चाहिए, और एक्सपर्ट का ये भी कहना है, कि देश का नाम जब भी चेंज होगा, तो उस केस में आधे जो स्टेट हैं उनका भी approval चाहिए होगा, ये सारी चीज़े देखके पाकिस्तान भी इसमें गुसा, पाकिस्तान की historian है, आईशा सिद्धिका, इन्होंने का कि अगर इंडिया ऐसा करेगा, तो पाकिस्तान की एक लंबी जो इच्छा है ना, उसका नाम इंडिया रखनेंगी, वो पूरी हो जैनुरी 2020 में Holland के दोनों North और South region को नीदर लेंड में मर्च कर दिया गया था, 19th century में British Empire ने जो शिलंका है अभी, उसका नाम सिलाउन कर दिया था, बाद में उसको चेंज करके फिर से शिलंका कर दिया गया, 1935 में Persia की सरकार ने Persia को इरान बुलाया, the French Republic अपने आपको French कह लाता है, देकि नाम तो बहुत बार change हुए, लेकिन इसके साथ साथ एक और interesting fact है, कि जो बहुत बड़ी-बड़ी countries हैं, उनके जो नाम है, वो भी उनकी country के नाम नहीं है, वो नाम भी उनको दिये गए हैं, जैसे कि America, Britain, Germany, ये इनके original नाम नहीं है, इनको जिन्होंने conquer किया Philip Kotler और David, इनके research paper के इसाब से, एक country का जो नाम होता है, वो किसी भी product की value को बढ़ाता या घटाता है, जैसे कि हम अगर कोई made in Switzerland का product खड़ी दें, तो उसकी जो brand value है, वो made in Pakistan की brand value जैसी नहीं होती है, तो country का जो नाम है, वो एक brand की तरह बन जाता है, और जो उस country के products होते ह उन products को बाकी देश में help करता है, और customer के जो purchasing decisions है, उनको influence करता है, जब लोग किसी देश का नाम लेते हैं, तो उससे उन लोगों के मन में उस देश की जो image होती है, वो activate हो जाती है, और ये लोगों के purchase करने के, invest करने के, travel करने के, और किसी देश में जाके बसने के decision को भी influence क करता है, इसलिए जब भी किसी country का नाम चेंज होता है तो उसकी economy, import, export, हर चीज़ पे असर पड़ता है, आर्मी की uniform से लेके currency तक हर चीज़ बदलनी पड़ती है, और जो expert science field के, उनका ये कहना है कि जो countries नाम चेंज करती है, ये उन countries के लिए सही रहता है, जिनकी बदनामी ह हुई हो, लेकिन जो बड़े और अच्छी image वाले देश हैं, वो जब name change करते हैं, उनको नुकसान होता है, और यही reason है कि Germany, Britain, America, जिन्होंने इनके ओपर rule किया, उन्होंने ही ये नाम दिये उनको, लेकिन उसके बाद भी इन बड़ी countries ने वो नाम change नहीं किया, in fact मैं अगर इंडिया का भी example नो, तो Bengal जो है, उसके partition में कितने साल हो गया, जो East Bengal था, वो आज की date में Bangladesh हो चुका है, लेकिन इंडिया वाला जो West Bengal है, वो अभी तक उसने अपना नाम change नहीं किया, क्योंकि बहुत सारे complications है, नाम जब change होता है, तो international, national, state, district, और local level पे change होता है, और बदलना होता है, तो कई सारे कामों में पैसा खर्च करना होता है, maps को अपडेट कराना होता है, navigation system जो होता है, वो अपडेट होता है, अलग-अलग offices में use किये जाने वाले जो कागेश वगरा होते हैं, उनको बदलना होता है, इसके अलावा private businesses, corporate houses, और non-governmental institutes, इनका भी खर है कि जो जोश भारत माता की जय बोलने में आता है, भारत word use करने में आता है, वो अलग होता है, उसकी feeling अलग होती है, इससे हमारा culture भी promote होता है, इससे हमारी history preserve रहती है, लेकिन इन सारी चीज़ों के साथ एक costing भी जुड़ी है, वो भी discuss कर लेते हैं, देखिए देश का जो नाम बदल के प्रयाग राज कर दिया गया था, तो government के estimates के इसाब से ही, state government को इसमें 300 करोड रुपए खर्च करने पड़े थे, 2018 में एक African country थी, Swaziland, इसने अपना नाम चेंज करके स्वाती नहीं रख लिया था, South Africa के intellectual property lawyer, Darren Oliver ने, इसको एक corporation से compare करके, कितना पैसा लगा एक overall marketing budget का 10% हो सकती है, तो यह जो model है, इस model को उठा के outlook magazine ने इंडिया नाम चेंज को analyze किया, और उनके हिसाब से इंडिया का नाम बदलने में कम से कम 14,000 करोड रुपए का खर्चा आएगा, इंडिया की total revenue receipts जो है, वो 2022 से 2023 में 23.84 lakh करोड रुपए में थी, तो इस model को अगर ह सबस्ताइब एक रुपए का रुपथ इस हाजर का λ